दोस्तों निनप्पी के दशिक की सबसे सफ़ एलेक्ट्रोसिस में से एक जुई चावला ने साल 1986 में फिल्म सल्तनत से बॉलिवुड में डेब्यू किया था जुई की एए फिल्म सुपर फ्लॉप रही थी लेकिन साल 1988 में आई फिल्म कयामत से कयामत तक से जुई को एक अलग पहचान दिली 1984 में मिस इंडिया रही जुई ने हिंदी के अलवा पंजाबी मल्यालम, कनर, तमिल, तेलगू और बंगाली फिल्मों में भी काम किया है जुई चावला भारतिय सिनेमा में एक मॉडल अभी नित्रिया और निर्मात्री के रूप में पहचानी जाती है खुबसर जुई चावला ने अपने एक्टिंग करियर में हाथ रेकी के करदार निभाए लेकिन उनकी कॉमेडी की टैमिंग सबसे बहतर रही जुई चावला ने नब्बे के तश्यक के सबी बड़ी हीरोस के साथ काम किया है अनिल कपूर के साथ जुई चावला की जोड़ी को काफी पसंद किया गया था अनिल कपूर के साथ जुई चावला ने 1994 में आई फर्म अंदास में भी काम किया था अंदास फर्म का गाना खड़ा है खड़ा है दर पर तेरे आशिक खड़ा है काफे चर्चत रहा था इस काने के लिरिक्स काफी वल्गर थे दोस्तों इस काने की शूटिंग के बाद जुई चवला फूर्पूट कर रोई थी अभी नेत्री ने एक इंटर्विय में बताया था कि इस काने के बूल इतने भत्रे थे कि इसकी शूटिंग के वक्त में बहुत अनकमपटिबल हो गई थी जुई के मताबिक उन्हों ने फिर्म के डेरेक्टर डेविट धवन से भी कहा था कि वो ये गाना शूट नहीं करना चाहती है जुई के मताबिक इस काने के सारी तयारियां हो चुकी थी ऐसे में उन। ये गाना शूट करना ही पड़ा गाने के शूटिंग खतम होने के बाद जुई चवला फूट फूट कर रोने लगी दरसल जुई काफ़े शर्मिंदा महसूस कर रही थी दोस्तों आप केस पर क्या रहा है कमिट कर जरूर शेयर करें हमारी साथ पने रहने के आप सबी कता है दिल से धन्यवाद क्योंकि आप है तो हम है